Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपनी इस समय की सबसे बड़ी टेंशन की, जो कि है cuet entrance को क्लियर करना। cuet entrance को कैसे क्लियर कर सकते हैं उसके लिए गाइस हमें एक अच्छी स्ट्रेटेजी पर काम करना ज़रूरी है, यानी कि अपनी जो आपको पढ़ाई करनी है वो एक स्ट्रेटेजी के साथ करनी है, तभी आप एंट्रेंस को क्रैक कर सकते हो और एक अच्छे से कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। हालांकि आपको एंट्रेंस देने का अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक्सपीरियंस हो गया होगा क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट एंट्रेंस दे रहे हैं, बट cuet थोड़ा सा अलग हटके है और एक मन में डर भी है क्योंकि इससे आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन होना है, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट इसे क्रैक करने के टेंशन में है। मैं जानती हूँ इस चीज़ को, लेकिन हम टेंशन से गाइस कुछ नहीं होता है, टेंशन से सिर्फ हम अपने लक्ष्य को मतलब पाने में थोड़ा डरते हैं, बट अगर स्ट्रेटेजी बना लें तो हम अपने लक्ष्य को पा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं स्ट्रेटेजी के ऊपर ही बात करूँगी कि कैसे आप cuet को आ, मतलब क्रैक कर सकते हो, कैसे आपको स्ट्रेटेजी बनानी है। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये पूछ रहे हैं कि मैम शुरुआत कैसे करें, क्या पढ़े समझ नहीं आ रहा। तो सबसे पहली बात उन स्टूडेंट्स के लिए है कि गाइज फर्स्ट आपको सभी स्टूडेंट्स के लिए, सिर्फ उन्हीं के लिए नहीं, सभी स्टूडेंट्स के लिए कि सबसे पहले आपको जो आपका सिलेबस है, जो आपने सब्जेक्ट चूज़ करे हैं, उनका सिलेबस कवर करना है। तो सबसे पहली चीज़ आपको अपने सिलेबस को फुली कवर करना है। फुली कवर करने का यहाँ पे मेरा मतलब ये है कि अब जो आपके लास्ट, आपके जब आपने एग्जाम दिए थे तो बहुत सारे टॉपिक्स डिलीटेड थे, लेकिन आपके सिलेबस में वो टॉपिक भी आ रहे हैं। आपको पता है या नहीं पता, लेकिन आपके वो टॉपिक भी आ रहे हैं जो आपने 12th में नहीं पढ़े क्योंकि वो उस समय डिलीटेड थे, लेकिन अब आपको वो भी पढ़ने पड़ेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने सिलेबस को अच्छी तरीके से कंप्लीट करना है, यानी कि एक बार आपको रिवाइज रिकॉल करना है अपने सिलेबस को। सेकेंड चीज़ गाइस, अब आपको एक जो है टाइम टेबल जिसे हम कहते हैं और जिसे हम बनाते हैं पर हम कभी इसके अनुसार चलते नहीं हैं, उसे ज़रूर बनाओ और अनुसार चलो, क्योंकि आपको पता है टेंटेटिव डेट्स आ चुकी हैं। 15 जुलाई 16 जुलाई से उन्होंने बोला है आपके स्लॉट अभी नहीं आया है, टाइमिंग्स नहीं आई है, बट टेंटेटिव डेट्स आ गई हैं, राइट। तो अब आपको इतना तो पता चल गया है कि 15 जुलाई तक की ही आपके पास टाइम लिमिट है, यानी कि मैं कहूँ तो 14 जुलाई तक, 15 को तो उन्होंने डेट दे रखी है, तो 14 जुलाई तक का आपके पास जो ये टाइम बचा हुआ है सिर्फ इतना है, राइट। इतने में आपको तैयारी करनी है। तो guys please make a time table. Time table का मतलब यहाँ पर यह है कि अपने टाइम को यूटिलाइज करो, इधर उधर ताका झांकी में मत करो। इस समय पर जो समय है आपको एक टाइम टेबल बनाना है कि भाई मेरा ये सब्जेक्ट वीक था, लाइक Accounts में मेरा शेयर कैपिटल चैप्टर वीक था, तो मुझे इस पर एफर्ट्स करना है, क्योंकि फुल सिलेबस आ रहा है, फिफ्टी फिफ्टी नहीं आ रहा गाइज, राइट। तो आपको हर एक चीज़ पर लाइक मैं कह सकती हूँ डबल एफर्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो आपने फर्स्ट टर्म में पढ़ा था दिसंबर एग्जाम में वो आपको अभी थोड़ा सा धुंधला गया होगा, क्योंकि मार्च अप्रैल अभी जो आपके एग्जाम हुए मई में उसमें वो नहीं आया था, राइट। तो आपको एक डबल मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपको फर्स्ट टर्म का भी पढ़ना है एंड सेकंड टर्म का भी पढ़ना है। तो टाइम टेबल ज़रूर बनाना है, ठीक है। टाइम टेबल में पहली चीज़ गाइस जो आपके वीक पॉइंट्स हैं उन पर एफर्ट्स करो। वीक पॉइंट्स का मतलब क्या हो गया कि जैसे मेरा Accounts में शेयर कैपिटल चैप्टर वीक है तो मैं उस पर काम करूँगा, मेरा कैश फ्लो वीक है तो मैं उस पर काम करूँगा। इन पर सबसे पहले काम करने की ज़रूरत है आपको। आ, क्या कहते हैं, अपने जो वीक पॉइंट्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग पॉइंट में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले अपने वीक पॉइंट पर काम करो, इनको टाइम स्लॉट अपने डे वाइज दो। आप अगर देखोगे तो बहुत कम डेज आपके पास रहते हैं और उसमें आपको पूरी तैयारी करनी है। तो एक दिन में अगर चौबीस घंटे हैं, आठ घंटे आप नींद के निकाल भी दो तो भी सोलह घंटे रहते हैं। सोलह घंटे में से पाँच घंटे वैसे निकाल दो तो दस से ग्यारह घंटे मुझे ऐसा लगता है कि आपको पढ़ाई करनी चाहिए अपने इस एंट्रेंस को क्लियर करने के लिए, क्योंकि अगर जुनून होगा, पागलपन होगा पढ़ने को लेकर, इसको क्लियर करने को लेकर, तभी आप इतना समय दे पाओगे। लेकिन अभी क्या हो रहा है, काफ़ी सारे स्टूडेंट इसको बड़ा लीनियंसी में ले रहे हैं और इतना समय नहीं दे रहे। वो हार्डली एक दिन में डेढ़ दो घंटा पढ़ लिया, बट इतना नहीं गाइस। अगर आप सीरियस हो, इसे क्लियर करना चाहते हो, क्रैक करना चाहते हो, तो आपको समय अपने दिन का देना पड़ेगा। दस से ग्यारह घंटे आप अपनी पढ़ाई पर दो। सबसे पहले आपको अपने वीक पॉइंट्स को कवर करना है, अपने सिलेबस को कवर करना है, ठीक है। उसके बाद गाइज एक ज़रूर एक जो आपके अभी मार्केट में सैम्पल पेपर अवेलेबल हैं, मैं ज़रूर नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि किस में क्या-क्या चीज़ें हैं, लेकिन सैम्पल पेपर ज़रूर ख़रीदना। लेकिन उससे पहले आपको अपने वीक पॉइंट्स और अपने सिलेबस पर काम करने की ज़रूरत है। तो आप आ, मतलब मेरे ख्याल से वन वीक तक आप अपने सिलेबस को कंप्लीट करने में लगा दो और उसके बाद सैम्पल पेपर से ज़रूर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, ताकि आपको प्रैक्टिस रहेगी कि किस टाइप के क्वेश्चंस आने वाले हैं, क्या चीज़ पूछी जा सकती है। एंड इसके साथ गाइस जो क्वेश्चंस आने हैं उन पर मैं भी वीडियोस बनाऊंगी, यानी कि जो सैम्पल पेपर होंगे उन पर मेरी भी वीडियोस आएंगे, तो आप वो भी देखकर थोड़ी हेल्प ले सकते हो। सो गाइस इस तरीके से आप cuet की स्ट्रैटेजी बनाओगे। सो जो ये टाइम टेबल हम बनाते हैं पर फॉलो नहीं करते, तो मेरे को ऐसा लगता है कि इन्हें फॉलो करने की ज़रूरत है। एंड आपको अकॉर्डिंगली टाइम अलॉट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अकॉर्डिंग टू योर सब्जेक्ट, क्योंकि आपके पास बहुत सारा कंटेंट है, बहुत सारी चीज़ें हैं सब्जेक्ट में, और आप टाइम अलॉट करो कि मेरे को शेयर कैपिटल दो घंटे में करना है, मुझे कैश फ्लो तीन घंटे में रिवाइज करना है, छोटे छोटे चैप्टर एक एक घंटे में करने हैं। इस तरीके से जब आप अलॉट कर लोगे ना, रियली बता रही हूँ, जब आप एक नोट बना लोगे अपने दिन का पूरा प्लान बना लोगे कि एक घंटे में ये, दो घंटे में ये, दो घंटे में ये, तीन घंटे में, तो आप हकीकत में चीज़ों को कंप्लीट कर पाओगे। अदरवाइज सोच के करते हैं ना तो कभी किसी चैप्टर हमारा चार घंटे ले लेता है, बीच में कहीं हम घूमने चले जाते हैं, किसी दोस्त से गप्पे मार लेते हैं, कई बार इंस्टाग्राम चला लेते हैं, तो वो नहीं हो पाता। सो फर्स्ट आपको जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है अपनी स्ट्रैटेजी में, आपका सबसे बड़ा कीमती जो चीज़ होती है ना आपकी लाइफ की, वो होती है आपके समय। तो समय देना अगर आप सीख गए तो आप इसको भी क्लियर कर लोगे। तो मेन है समय दो चीज़ों को, जिन चीज़ों के लिए आप तैयारी कर रहे हो उसको समय नहीं दे रहे तो फ़ायदा नहीं है। तो समय सबसे पहले देना ज़रूरी है। टाइम टेबल बनाओ, अकॉर्डिंगली तैयार करो और उसके बाद गाइज आप अपनी तैयारी को स्टार्ट करो। और इसके अलावा गाइज अगर आपको कहीं पर कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, तो आप इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। हालांकि अभी बहुत सारे कमेंट्स मेरे पेंडिंग है जिनका मैं आज आंसर करने वाली हूँ, क्योंकि बहुत टाइम से मैं youtube पर नहीं आई थी, आफ्टर एग्ज़ाम नहीं आ पा रही थी, लेकिन अब से रेगुलर टच में रहेंगे हम लोग और आपकी जो भी क्वेरी होगी उसको सॉल्व किया जाएगा। और अगर वीडियो समझ आई है गाइस, पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, और यस बस इंस्टाग्राम पर अगर कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हो। थैंक।